तो फ्रेंड्स, टाटा मोटर्स इस समय मार्केट में टॉप पर यानी कि अपना वर्चस्व बनाने के लिए खूब मेहनत कर रही है। और अब अगर आप बात करें तो कंपनी हर सेगमेंट में अपनी न्यू गाड़ियाँ लॉन्च करने की तैयारी में है। ख़ास तौर से जहाँ पर टाटा हैरियर या नेक्सॉन के बीच का सेगमेंट आता है तो उसे भी फुलफिल करने की पूरी तैयारी चल रही है। यानी कि compact SUV सेगमेंट में अब और भी शानदार गाड़ियाँ टाटा मोटर्स लाने वाला है। इनमें से चार गाड़ियों के बारे में इंफॉर्मेशन निकलकर सामने आ रही है। फर्स्ट है आपकी blackbird. तो दोस्तों, ऐसी ही कुछ फीचर्स इस गाड़ियों में आने वाले हैं कि इनके जो राइवल हैं इस गाड़ी का कंपटीशन नहीं कर पाएंगे, चाहे वो आपकी creta है या सेल्टोस है। इस गाड़ी की जो पावर और इंजन के बारे में इंफॉर्मेशन है, इसमें भी मिलेगा 1.2 लीटर वाला टर्बो पेट्रोल का ऑप्शन, जो देगा 120 bhp की पावर या उससे भी ज़्यादा पावर मिल सकती है। इसके अलावा इसमें मिलेगा 1.5 लीटर का डीजल इंजन और ट्रांसमिशन भी मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों मिलने वाले हैं। और दोस्तों, blackbird compact SUV टाटा का पहला सब फोर मीटर प्रोडक्ट होने वाला है जो टाटा के अल्फा प्लेटफार्म पर बनाया जाएगा। तो दोस्तों, बात करें इसके प्राइस के बारे में तो इसका प्राइस भी अपने सेगमेंट में सबसे कॉम्पिटिटिव यानी सबसे कम होने वाला है। और इसकी लॉन्चिंग के बारे में इंफॉर्मेशन और भी निकल कर आ रही है तथा फीचर्स भी आपके साथ आज की वीडियो में शेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप पसंद करते हैं टाटा की गाड़ियाँ तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने सभी सोशल नेटवर्क पर। आगे आपको इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं blackbird के बारे में। और फ्रेंड्स, इससे पहले कि आपको blackbirds के और फीचर्स शेयर करें, आपको हम यहाँ पर इंफॉर्मेशन देते हैं कि टाटा 5 सीटर और 7 सीटर से भी कम्पीट करने के लिए और भी कई गाड़ियाँ लाने वाला है। यानी अपकमिंग गाड़ियाँ टाटा की हैं, जैसे कि टाटा एपिक, टाटा टोरिक और टाटा स्पाइक। और दोस्तों, ये काफ़ी शानदार होने वाली हैं। कुछ होंगी SUV सेगमेंट, कुछ होंगी आपकी compact SUV सेगमेंट तथा कुछ होने वाली हैं एमपीवी सेगमेंट। तो काफ़ी ज़बरदस्त अब मार्केट में घमासान होने वाला है, चाहे वो किया सेल्टोस हो या हुंडई creta हो, सबको तगड़ा कंपटीशन देने के लिए टाटा अपने तीन नए मॉडल को ट्रेडमार्क करा चुका है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल कौन सी गाड़ी लॉन्च होने वाली है आपको यहाँ पर हम बताते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर लॉन्च होगी आपकी टाटा की blackbird. और बात करें इसके अन्य फीचर्स के बारे में तो इसका बिल्कुल आप कह सकते हैं लुक होने वाला है नेक्सॉन से मिलता जुलता, तो यानी सेफ्टी रेटिंग भी काफ़ी अच्छी होने वाली है। इसी के साथ इलेक्ट्रिक सेगमेंट में भी बूम होने वाला है, क्योंकि एल्ट्रोज ईवी के बाद अब नेक्सॉन ईवी भी है और अब blackbird ईवी और एचबीएक्स ईवी भी जल्द लॉन्च होने वाली है। तो दोस्तों, ये गाड़ियां काफ़ी शानदार होंगी, जिनमें आपको मिलेगा पावरफुल इंजन के साथ में टर्बो का विकल्प भी मिलने वाला है। ये गाड़ी बेस्ड होने वाली है टाटा के अल्फा प्लेटफार्म पर 4 मीटर में, तो काफ़ी ज़बरदस्त होगी। दोस्तों, ये नेक्सॉन के ही 1.2 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन के साथ में आने वाली है और टाटा मोटर्स हाइब्रिड को छोड़कर डायरेक्ट ईवी पर आना चाहता है, यानी केवल हाइब्रिड नहीं, आपको 100% इलेक्ट्रिक सेगमेंट में गाड़ियां मिलने वाली हैं।
और अगर आप इसे कंपेयर करते हैं तो इसमें मिलने वाला आपको हाई एंड डिज़ाइन जो बहुत ही ज़बरदस्त होगा। Integrated LED day time running lights, Blackbird add-on sleek headlamp cluster, bumper में ही ट्री एरो पैटर्न वाला फॉग लैंप होगा। और इसके नीचे मिलेंगे चौड़े सेंट्रल एयर इंटेट और skid plate, muscular bonnet, roof rails, high ground clearance. ये blackbird के एसयूवी कैरेक्टर पर जोर देते हैं, यानी कि इसे बहुत ही शानदार बनाते हैं। और ऐसा भी माना जा रहा है कि इंटीरियर को floating touch screen, infotainment system के साथ में Apple CarPlay, Android Auto connectivity, all connected feature के साथ में मल्टी स्पीकर बॉस का सराउंड साउंड सिस्टम मिलने वाला है। और इसके अलावा इसमें मिलेगा सनरूफ के फीचर्स भी। तो दोस्तों ट्रेंड ये गाड़ी शीघ्र लॉन्च होने वाली है, इसके बारे में अन्य कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। और ये है टाटा द्वारा लॉन्च होने वाली उन गाड़ियों के बारे में शॉर्ट डिटेल्स। आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में लिखिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, take safe, सड़क पर रखिए सेफ्टी का ध्यान।